यदि आप YouTube पर वीडियो बनाकर पैसा कमाना चाहते हैं या सोच रहे हैं कि मैं भी YouTube पर कंटेंट क्रिएट करूं, पैसा बनाऊं, पैसा कमाऊं, या फिर social Media पर किसी भी प्लेटफॉर्म पर वीडियो बनाकर आप पैसा कमाना चाहते हैं तो ज़रूर आपको पैसा मिलेगा और बहुत ही ज़्यादा मिलेगा। लेकिन आपको क्या करना है, जो गलती हमने की है और ऐसे कई सारे यूट्यूबर हैं, कई social Media के कंटेंट क्रिएटर हैं जिन्होंने गलती की है और उस गलती के कारण हमको और ऐसे कई क्रिएटर को काफ़ी नुकसान हुआ है, बहुत ही ज़्यादा नुकसान हुआ है, समय का नुकसान हुआ है, पैसों का भी नुकसान हुआ है। वो कहावत है ना कि दूसरों की गलती से सीख लो, यदि खुद गलती करने बैठोगे तो उम्र कम पड़ जाएगी। इसलिए हमारी और ऐसे कई कंटेंट क्रिएटरों की गलती से आप सीख लीजिए। ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए है। तो वे सभी लोग जिन्होंने पहले से YouTube और social Media पर अकाउंट बना हुआ है और जो बनाना चाह रहे हैं लेकिन अभी पैसे नहीं कमा रहे हैं social Media से, तो ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। दोस्तों, YouTube और social Media से बहुत ही ज़्यादा पैसा मिल रहा है। आप इन्फ्लुएंसर लोगों को देखकर काफ़ी प्रभावित हो चुके हैं कि कई यूट्यूबर, कई social Media क्रिएटर, Instagram वालों ने बाइक ले ली है नई वाली, कार ले ली है, अच्छा बढ़िया घर बना लिया है, उनकी लाइफ स्टाइल बहुत ही झकास एक नंबर चल रही है, मज़ेदार चल रही है, कोई लाइफ में प्रॉब्लम है ही नहीं, लग्जरी लाइफ जी रहे हैं और हाँ जी भी रहे हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने गलती की है और वो उस गलती के कारण अभी पैसा नहीं कमा रहे हैं। कई लोग YouTube social Media छोड़ चुके हैं, कुछ लोग स्ट्रगल कर रहे हैं अभी तक। तो दोस्तों, आपको कुछ गलती है वो नहीं करनी है, तो आप, आपको क्या करना है, आपको पढ़ाई नहीं छोड़ना है। education आपकी साथ में चलती रहनी चाहिए, आपकी पढ़ाई कभी रुकना नहीं चाहिए। education साथ में चलती रहेगी और साथ में आप YouTube कंटेंट क्रिएटर का काम भी करते रहिए। अगर आप इधर फेल हो गए social Media पर तो आपकी study तो पूरी हो ही जाएगी। study आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना है, पढ़ाई आपको पूरी करना है। कभी भी आपका मूड, आपका माइंड चेंज हो सकता है, आप study में आगे जा सकते हैं, उधर भी कुछ कर सकते हैं। social Media बंद हो गया तो आपके पास में एक ऑप्शन रहेगा कि हाँ, इधर मेरी एक स्टेज, एक अपना जो एक पिलर है वो मजबूत है, पक्का हुआ है। तो आपको study परफेक्ट रखनी है, कंटिन्यू रखनी है। दूसरी बात, आपको पैसे कमाते रहना है, आपको जॉब करते रहना है, कोई सी भी जॉब हो, कुछ भी काम हो। यदि आपकी जॉब है प्राइवेट, काम धंधा, व्यापार, बिजनेस, कुछ भी, आपको पैसिव इनकम के भरोसे नहीं रहना है। पहले आपको एक्टिव इनकम होनी ही चाहिए, मतलब आपको सैलरी मिलनी ही चाहिए और कैश में मिलनी चाहिए, वीक में मिलनी चाहिए, नगद रोज मिलनी चाहिए, जो भी आपका धंधा हो, जैसे रोज इनकम होती है या फिर जॉब में महीने पर सैलरी मिलती है, तो ऐसा काम आपको करते रहना चाहिए। साथ में उसके साथ ही आपको कंटेंट क्रिएट करना चाहिए। YouTube हो, social Media हो, आप उसके वीडियो बनाइए, information दीजिए, जो भी आपकी फील्ड हो उसकी आप जानकारी दीजिए, वीडियो बनाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये सावधानी आपको रखनी है कि एक तो हमें study पूरी करनी है, study नहीं छोड़नी है और आपको जॉब भी नहीं छोड़नी है। ये लेवल बनाकर चलें। जब आप इधर जॉब और study, जॉब में आपको पैसे मिलने लगेंगे, इधर आप कंटेंट बनाएंगे तो आपको मजा आएगा। इधर से आप जॉब करके आएंगे, बचे टाइम में आपको कंटेंट बनाना है, छुट्टी के दिन कंटेंट बनाना है, तो आपको जब पैसे की जरूरत लगती है ना, जब कंटेंट बनाते हैं तो बहुत पैसे की जरूरत लगती है। और अगर अपन YouTube और इनके भरोसे बैठेंगे तो हमको बहुत निराशा हाथ लगेगी, क्योंकि हम भटकेंगे क्या ये सामान लाना है, एसेसरीज लानी है, कुछ कपड़े लाने हैं, जो अगर आप कॉमेडी या एक्टिंग के वीडियो बना रहे हैं या फिर ऐसे वीडियो बना रहे हैं जहाँ पर आपको जाना है, टूर ट्रेवल या जो भी है। YouTube में पैसा लगता ही है स्टार्टिंग में, ये भी एक बिजनेस की तरह है। इसमें भी आपको सामान लगते हैं, बहुत सारे एसेसरीज, टूल वगैरह सब कुछ जो भी जरूरत लगती है, कैमरा, मोबाइल, माइक, ऐसी बहुत सारी चीज़ है जिसकी जरूरत लगती है। ये सभी जरूरत की चीज़ें कैसे आएगी, जब आपके पास में क्या होगा, पैसा, रुपया। तो ये अपन घर वालों से तो मांगेंगे नहीं, वो देंगे भी नहीं स्टार्टिंग में। तो आपको जॉब करना है और व्यापार आप करते हैं, धंधा, बिजनेस, जो भी आपका छोटा मोटा धंधा हो, बड़ा धंधा जो भी, वो करते रहना चाहिए, पैसे आपके हाथ में आते रहना चाहिए। तो आप YouTube पर, social Media पर भी पैसे कमाएंगे, आपका माइंड, आप परेशान रहते हैं वो परेशान भी नहीं रहेंगे, क्योंकि आपको पैसा मिलता रहेगा। क्योंकि YouTube इन पर आपको बहुत लंबी प्रोसेस है, आपको एक हज़ार सब्सक्राइबर करने होंगे, चार हज़ार घंटे वॉच टाइम पूरा करना होगा। यदि आपके शॉर्ट का, शॉर्ट्स का चैनल है तो आपको दस मिलियन पूरे करने होंगे, वो भी नब्बे दिनों में। तो बहुत ही आप उलझन में फंस जाओगे, परेशान हो जाओगे, क्योंकि आपको नगद पैसा आएगा नहीं इतनी जल्दी। लेकिन आप काम करोगे तो आपको पैसा आता रहेगा और उस पैसे की गर्मी, नगद पैसे की गर्मी तो आपको पता ही होगी कैसी रहती है। तो नगद पैसा आपके पास में होना चाहिए। अगर आपके पास में नगद पैसा रहेगा तो आप गाड़ी में पेट्रोल डलाकर कहीं भी जा सकते हैं, आप सूट के लिए जा सकते हैं, अच्छे कपड़े ला सकते हैं, जो भी आपको जरूरत लगती है वो सब ला सकते हैं। तो नगद पैसा आपके पास में होना चाहिए, तभी आप करते रहिए। जिस दिन आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा तो आप क्या करना, इधर से आपकी सैलरी YouTube से आती रहेगी, social Media से आती रहेगी, इधर आपकी काम की सैलरी भी आती रहेगी। और एक दिन ऐसा आएगा कि आपकी जो सैलरी है, जो आप वर्क कर रहे हैं, उसकी सैलरी कम होगी तो इधर की सैलरी, YouTube की सैलरी बढ़ती रहेगी। जिस दिन ये सैलरी बढ़ने लगे, YouTube की सैलरी, social Media की सैलरी, तब ये काम आप चाहें तो छोड़ सकते हैं। लेकिन जब तक आप पूरी तरह से ये निश्चय न कर लें कि हाँ हमारी सैलरी आने लगी है और बहुत ज़्यादा आ रही है, हमारी सैलरी से ज़्यादा आ रही है, तब तक आपको ना तो काम छोड़ना है, ना अपना व्यापार बंद करना है। पूरी तरह से आपको विश्वास करना है कि भैया ये काम हमारी जो सैलरी जो हम डेली रूटीन में हमको पैसे मिलते हैं वो मिल गए, उससे ज़्यादा मिल रहे हैं, तब अपने को ये काम छोड़ना है, तब अपने को social Media पर आना है। इसका नुकसान क्या रहता है? इसका नुकसान ये है कि कभी भी आपको तीन स्ट्राइक आ सकती है social Media पर। तीन स्ट्राइक आ गई तो आपका चैनल बंद, और आपके उसमें कॉपीराइट स्ट्राइक आ गई और आपका वीडियो उड़ गए, आपका चैनल ही उड़ा दिया, तो क्या कर लोगे? हाथ पर हाथ धर के बैठे रहोगे। कितने ही आप चैनल बना लो उसमें समस्या आ सकती है, लेकिन आपके पास में अगर पैसा रहेगा, आपकी जॉब रहेगी, तो आप सिक्योर रहोगे। तो ये चीज़ें आपको करनी है। दोस्तों, आपको ऐसा लग रहा होगा कि मैं आपके साथ में मजाक कर रहा हूँ या फिर आपको आगे नहीं बढ़ने दे रहा हूँ, तो ये आप ऐसा मत सोचना, क्योंकि हमारे ऐसे कई मित्र हैं, कई ऐसे लोग हैं, कई लोगों का मैंने इंटरव्यू लिया है जिनसे मिला हूँ, कई यूट्यूबर से मिल चुका हूँ, कई ऐसे यूट्यूबर हैं जिन्होंने अपना YouTube चैनल बंद कर दिया है और उनकी स्टोरी ऐसी ही है जैसे मैंने आपको सुनाई है कि वो पैसे के लिए परेशान हैं, भटक रहे हैं। बड़े से बड़े कलाकार से भी मैं मिला हूँ जिनका काम चल नहीं रहा है, उनके चैनल बंद हो चुके हैं, या तो उनके ऊपर स्ट्राइक आ गई है या उनके चैनल ही उड़ गए हैं। तो ऐसी घटनाएं होती है, इसलिए मैं आपको पहले से सचेत कर रहा हूँ, सावधान कर रहा हूँ। हाँ, आप पैसा कमाएंगे, बहुत ही ज़्यादा कमाएंगे, इस बात के लिए निश्चिंत रहिए। लेकिन जो मैंने आपको बताया है आइडिया, ये सावधानियां, ये सावधानियां आपने बरत ली तो आप पैसा कमाएंगे। तो दोस्तों, आपसे दो सवाल है, आपका कौन सा चैनल है, किस बारे में आप वीडियो बनाना चाहते हैं, ये आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि हाँ हम इस विषय पर हमारा चैनल है वो बनाने वाले हैं, या फिर हम पहले से ही बना चुके हैं, वो भी अपना कमेंट करके जरूर बताएं कि हाँ हमारा ये चैनल है। और ऐसे कौन-कौन से लोग हैं जिन्होंने पहले चैनल बनाया था, यूट्यूबर थे, लेकिन उनके चैनल बंद हो गए हैं, या तो स्ट्राइक के कारण या फिर किसी भी प्रॉब्लम के कारण, काम धंधे के कारण, या फिर अर्निंग नहीं हो रही थी, इस कारण उन्होंने चैनल छोड़ दिया है, social Media छोड़ दिया है। ऐसे लोग यदि वीडियो देख रहे हैं तो कमेंट करें और अपने बारे में कुछ कमेंट में बताएं कि हाँ हमारे साथ में ऐसी घटनाएं हुई है, तो ताकि जो दर्शक हैं उनको मोटिवेट मिलेगा, उनको जानकारी और अच्छी होगी कि हाँ यार सही बात है। तो आपको ये वीडियो में बताई गई जानकारी कैसी लगी? यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल आइकन घंटी दबाना ना भूलें। घंटी दबाने से हमारे नए वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहेगी, नोटिफिकेशन आता रहेगा। ऐसे ही जानकारी वाले बौद्धिक वीडियो और पर्सनालिटी के वीडियो, नॉलेज के वीडियो आपको मिलते रहेंगे हमारे चैनल पर। तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।